हेलो फ्रेंड्स, बात करेंगे एक और नई बड़ी वैकेंसी की। तो दोस्तों कलेक्टर कार्यालय में काफ़ी सारी वैकेंसीज निकाली गई है, जहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं विभिन्न कार्यालय है, जैसे कि कार्यालय कलेक्टर अनूपपुर, अशोकनगर, खंडवा, गुना, जबलपुर, नरसिंहपुर, नर्मदापुरम, नीमच, भिंड, मंदसौर, सिंगरौली, सिवनी, झाबुआ, इंदौर। दोस्तों काफ़ी सारे यहाँ पे कलेक्टर कार्यालय में वैकेंसीज निकाली गई है। अगर हम यहाँ पे मुख्य वैकेंसीज की बात करें तो सभी जगह पे दोस्तों karyalay sahayk ग्रेड थ्री, स्टेनोटाइपिस्ट और यहाँ पे शीघ्र लेखक वर्ग तीन की भर्ती की जा रही है। तो अगर आप इनके योग्य हैं तो आवेदन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इसकी योग्यता बता देता हूँ कि क्या-क्या योग्यता इसमें रखी गई है। तो जैसे कि पोस्ट मान के चलिए आपकी यहाँ पे karyalay sahayk ग्रेड थ्री है, तो यहाँ पे आपकी जो योग्यता रहेंगी, शैक्षणिक योग्यता, आपका बारहवीं उत्तीर्ण होना ज़रूरी है और किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपका एक वर्षीय कंप्यूटर का डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना आवश्यक है आपके पास, और C P C T Hindi typing के साथ उत्तीर्ण होना ज़रूरी है इस पोस्ट में अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पे karyalay sahayk ग्रेड थ्री का पे स्केल रहेगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ से बासठ हज़ार का। और ये जो वैकेंसी का मैं बता रहा हूँ यहाँ पे है जिला जबलपुर कलेक्टर कार्यालय। इसी प्रकार से जो अन्य कलेक्टर कार्यालय है वहाँ भी इसी प्रकार का पे स्केल रखा गया है और योग्यता भी सेम ही रखी गई है। अब बात करें यहाँ पे दोस्तों स्टेनोग्राफर वर्ग तीन की, तो स्टेनोग्राफर वर्ग तीन के तहत आपका यहाँ पे मान्यता प्राप्त बोर्ड संस्था से हायर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण होना आवश्यक है। एक वर्षीय कंप्यूटर का डिप्लोमा आपको लगेगा, जैसे कि D C A, P G D C A, C P C T भी हिंदी टाइपिंग के साथ पास होना जरूरी है। और आपका यहाँ पे मान्यता प्राप्त संस्था परिषद से सौ शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी शीघ्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र होना आवश्यक है इसमें आवेदन करने के लिए। आपका पे स्केल की बात करें तो यहाँ पे बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ प्लस अट्ठाईस सौ का ग्रेड पे रखा गया है। अब बात करें यहाँ पे स्टेनो टाइपिस्ट पोस्ट की, तो स्टेनो टाइपिस्ट में भी आपका यहाँ पे बारहवीं कंप्यूटर में डिप्लोमा होना आवश्यक है और आपका यहाँ पे C P C T Hindi typing के साथ अनिवार्य है और अस्सी शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी शीघ्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र आपको इसमें लगेगा इसमें आवेदन करने के लिए। इसमें पे स्केल की बात करें तो बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ प्लस उन्नीस सौ का ग्रेड पे आपको प्रतिमाह इसमें दिया जाएगा। अब बात करें अगली पोस्ट जो कि है यहाँ पे शीघ्र लेखक की, तो शीघ्र लेखक में योग्यता आपकी जो रहेंगी मान्यता प्राप्त बोर्ड यहाँ पे बारहवीं पास होना जरूरी है, D C P G D C होना आवश्यक है और आपके पास C P C T Hindi के साथ अनिवार्य है। और आपका यहाँ पे सौ शब्द प्रति मिनट की गति से हिंदी शीघ्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण होने का प्रमाण पत्र आपको इसमें लगेगा। अगर पे स्केल की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा है, तो अट्ठाईस हज़ार सात सौ से लेके इक्यानवे हज़ार तीन सौ रुपये आपको प्रतिमाह इसमें दिए जाएंगे। तो इतनी वैकेंसीज दोस्तों यहाँ पे कार्यालय कलेक्टर्स में निकाली गई है। तो सभी में जो योग्यता है सेम ही रहेंगी, मतलब कि आपके पास बारहवीं पास होना ज़रूरी है, डीसीए या पीजीडीसी होना आवश्यक है और आपका यहाँ पे सीपीसीटी भी ज़रूरी है और फिर उसके बाद आपकी योग्यता के अनुसार आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। स्टेनोटाइपिस्ट, स्टेनोग्राफर और साथ में यहाँ पे karyalay sahayk ग्रेड थ्री की ये भर्ती है।
फॉर्म भरने की बात करें तो आपका यहाँ पे 6 मार्च 2023 से फॉर्म भरना प्रारंभ होंगे। आप 20 मार्च तक फॉर्म को फिल कर सकते हैं। 15 दिन का आपको समय दिया जाएगा। अगर आप फॉर्म में कुछ गलती कर बैठते हैं तो इसके लिए भी आपको अतिरिक्त समय इसमें दिया जाएगा सुधार करने के लिए। इसमें आपकी जो एग्ज़ाम रहेंगी दोस्तों, यहाँ पे दो पाली में आयोजित होंगी। तो इस किसी को सुबह की शिफ्ट मिलेंगी, किसी को दोपहर की शिफ्ट, तो अलग अलग शिफ्ट में यहाँ पे एग्ज़ाम ली जाएंगी। पेपर आपका 100 अंकों का रहेगा। परीक्षा शुल्क की बात करें तो यहाँ पे S C S T O B C को ढाई सौ रुपये लगेंगे। क्यू शुल्क यहाँ पर साठ रुपये लगेगा, मतलब कि आपको तीन सौ दस रुपये S C S T O B C को। और यहाँ पे जो जनरल के रहेंगे उनको यहाँ पे पाँच सौ रुपये, पाँच सौ साठ रुपये का चार्ज जनरल कैटेगरी वालों को और अदर स्टेट वालों को इसमें लगने वाला है। अगर आप यहाँ पे संशोधन करते हैं, एडिट करते हैं फॉर्म को, तो आपको साठ रुपये का शुल्क इसमें लगेगा। और यहाँ पे परीक्षा शहर की बात करें तो भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, नीमच, रतलाम, रीवा, सागर, सतना, सीधी, उज्जैन में बनाए जाएंगे। परीक्षा आपकी ऑनलाइन रहेंगी और कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होंगी। इसके एग्जाम पैटर्न की बात करें तो यहाँ पे सामान्य ज्ञान के, सामान्य हिंदी, सामान्य अंग्रेजी, गणित, सामान्य कंप्यूटर ज्ञान, सामान्य अभिरुचि से ही आपके सवाल आएंगे और सब अंकों का रहेगा दोस्तों। काफ़ी आसान रहेगा। अगर आपने वन रक्षक पटवारी की तैयारी की है तो ये एग्ज़ाम भी आप आसानी से निकाल लेंगे। और ये आप देख सकते हैं टेम्पलेट है, तो ये जो वैकेंसी है व्यापम ने निकाली है, तो व्यापम के माध्यम से दोस्तों आपको फॉर्म को फिल करना रहेगा। इसके साथ में आपको रोजगार पंजीयन भी लगेगा, तो रोजगार पंजीयन और व्यापम पंजीयन होना आवश्यक है इस भर्ती में आवेदन करने के लिए। तो जब फॉर्म भरना स्टार्ट होंगे मैं इसका अलग से आपको वीडियो बना के दिखा दूंगा ताकि आप घर बैठे इस फॉर्म को आसानी से फिल कर सकें। तो दोस्तों ये तो थी आज की वैकेंसी। फिर मिलते हैं अगले किसी नए वीडियो में नई वैकेंसी की जानकारी लेकर। आप सभी के लिए नमस्कार।